नमस्कार विद्यार्थियों, मैं सोहनलाल बागड़ा। आज अपन इस वीडियो में, इस क्लास में क्लास एट्थ का पंचम पार्ट है, पांचवा पार्ट है, कंटकेव नेव कंटकम। कंटकेव नेव कंटकम कि कांटे को कांटे से निकाला जा सकता है या कंटे के साथ कांटे का, कांटे के साथ कांटे से व्यवहार करना चाहिए, कांटे को कांटे से निकाला जा सकता है। अब देखो, अपने मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में प्रधानों के बीच, प्रधानों के बीच प्रचलित एक लोक कथा है। ये पंचतंत्र की शैली में रचित है। इस कथा में यह स्पष्ट किया गया है कि संकट में चतुराई या प्रत्युत्पन्नमति से ही बाहर निकाला निकला जा सकता है। इस कथा में यही स्पष्ट किया गया है कि संकट के समय मनुष्य को चतुराई, चालाकी और प्रत्युत्पन्नमति का अर्थ है कि तुरंत जवाब देना, कि किसी भी बात का, किसी भी समस्या का समाधान तुरंत उत्पन्न होना चाहिए, तुरंत उसके दिमाग में आना चाहिए। तो प्रत्युत्पन्न होता है तुरंत उत्तर देना। इनकी सहायता से ही हम संकट से बाहर निकल सकते हैं, संकट से निपट सकते हैं। तो आसित, अब अपना पाठ शुरू हो रहा है। तो पाठ ये है, देखो इधर, आसित कश्चित चंचलो नाम व्याध है। आसित का अर्थ होता है था, कश्चित यानी किसी, चंचलो नाम है, कश्चित यानी किसी, चंचलो कश्चित यानी कोई, चंचलो यानी चंचल, नाम है व्याध है, व्याध का अर्थ है शिकारी, कि कोई चंचल नाम का एक व्याध था। था आशित का अर्थ होता है था, कश्चित यानी कोई, चंचलो नाम यानी चंचल नाम का, व्याध मतलब शिकारी, व्याध मतलब शिकारी, कि कोई चंचल नाम का एक व्याध था, एक शिकारी था। पक्षी मृगादीनाम ग्रहणेन स स्वीया जीविका जीविकाम निर्वाहयति। इसमें है पक्षी मृगादीनाम, पक्षी मृग आदि, पक्षी मृग आदि को ग्रहणेन पकड़ करके, स वह स्वकीया जीविका अपना जीवन या अपनी जीविका निर्वाहयति इसमें निर्वाह करता था, अपनी जीविका चलाता था। पक्षी हिरण आदि को पकड़ करके, पक्षी हिरण आदि को पकड़ करके वह अपनी जीविका चलाता था, अपना जीवन यापन करता था। एकदा एक बार स वने जालम विस्तीर्य गृहम आगतवान। एकदा एक बार स वह वने जंगल में जालम विस्तारिय जाल को फैला करके, विस्तार्य का विस्तीर्य का अर्थ होता है फैला करके, गृहम आगतवान अपने घर आ गया। कि एक बार वह जंगल में जाल को फैला करके अपने घर आ गया।
अन्य अन्यस्मिन दिवसे, अन्यस्मिन दिवसे का अर्थ है दूसरे दिन, अन्यस्मिन यानी दूसरे, दिवस यानी दिन, प्रातः काले सुबह के समय, यदा जब, दूसरे दिन, दूसरे दिन जब वह प्रातः काल को, यदा जब चंचल वनम गतवान, चंचल नाम का व्याध या शिकारी, वनम गतवान वन को गया, वन में गया, तदा तब, स दृष्टवान, स यानी वह या उसने, दृष्टवान यानी देखा, तदा स दृष्टवान तब उसने देखा, यत की, यत की तेन विस्तारिते जाले दुर्भाग्यात एक व्याघ्र बध आसीत, एक व्याघ्र बध आसीत। तो तब वह, तब उसने देखा कि यत की तेन विस्तारिते, तेन यानी उसके द्वारा, विस्तारित मतलब फैलाए गए, तेन यानी उसके द्वारा, विस्तारिते फैलाए गए, जाले जाल में, कि उसके द्वारा फैलाए गए जाल में, दुर्भाग्यात दुर्भाग्य से, एक व्याघ्र, एक व्याघ्र, एक श्रृंगाल, एक व्याघ्र मतलब एक बाघ, बधे आसीत बंधा हुआ था, एक व्याघ्र बंधा हुआ था या फंसा हुआ था। सो अचिंत्यत, सो अचिंत्यत उसने सोचा, तो इसका सो अचिंत्यत का अर्थ होगा सह प्लस अचिंत्यत, सह का अर्थ हो गया उसने, अचिंत्यत यानी सोचा। तब उसने सोचा व्याघ्र माम खादिष्यति, कि व्याघ्र मुझे खाएगा, व्याघ्र माम खादिष्यति, व्याघ्र मुझे खाएगा, अतएव पलायनम करणीयम, इसलिए मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए, कि व्याघ्र मुझे खाएगा इसलिए मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए। व्याघ्र नवेदेत, व्याघ्र ने निवेदन किया। जब वह भाग रहा था उसको देखकर, उसको देखकर डर के मारे शिकारी भाग रहा था, तब व्याघ्र निवेदित, व्याघ्र ने निवेदन किया, भो मानव, अरे मानव, कल्याण भवतु ते, कल्याण यानी कल्याण, भवतु यानी होगा, ते यानी तुम्हारा, कि तुम्हारा कल्याण होगा। यदि, यदि तम माम, तुम मुझे, त्वम यानी तुम, माम यानी मुझे, मोची शशि, मोची शशि छुड़ाओगे, तरही तो अहम तवाम न हनिष्यामि, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, अहम तवाम न हनिष्यामि, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। सुना इधर, कि यहाँ से देखना दोबारा से, सो अचिंत्यत, यहाँ से देखना कि सो अचिंत्यत, उसने सोचा व्याघ्र माम खादिष्यति कि व्याघ्र मुझे खाएगा, अतएव पलायनम करणीयम, इसलिए यहाँ से पलायन कर, कर जाना चाहिए, यहाँ से भाग जाना चाहिए। व्याघ्र नवेदती, तब व्याघ्र ने निवेदन किया, भो मानव, हे मनुष्य, कल्याणम भवतु ते, तुम्हारा कल्याण होगा, यदि त्वम माम मोचिष्यसि, यदि तुम मुझे इस जाल से छुड़ाओगे तब तुम्हारा कल्याण होगा। तरही तो यदि तुम मुझे इस तुम मुझे छुड़ाओगे तरही तो अहम त्वाम न हनिष्यामि, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। तदा तब, तदा तब स व्याघ्र नहीं, तदा तब स वह व्याध है शिकारी, व्याघ्रम व्याघ व्याघ्र को या बाघ को, जालात जाल से, बही बाहर, निरसार्यत निकाल देता है। तब वह शिकारी, तब वह शिकारी बाघ को जाल से बाहर निकाल देता है। व्याघ्र क्लांत आसीत, व्याघ्र क्लांत आसीत, व्याघ्र बड़ा दुखी था। व्याघ्र यानी व्याघ्र या बाघ, क्लांत यानी दुखी और या थकावा, आसीत यानी था। व्याघ्र बहुत थका हुआ था और दुखी था। सो अवदत, इसलिए वह बोला, इसलिए वह बोला, भो मानव, हे मनुष्य, हे मानव, पिपासु अहम, पिपासु यानी प्यासा, अहम यानी मैं, कि मैं प्यासा हूँ। नद्याम जलम आनियम मम पिपासु समय, नद्याम यानी नदी का, जलम आनियम जल ला करके, नदी का जल ला करके, मम पिपासाम समय, मम यानी मेरी, पिपासा यानी प्यास को, समय मतलब शांत करो, नदी का जल ला करके मेरी प्यास को शांत करो। व्याघ्र जलम पीत्वा, व्याघ्र जल पी करके, व्याघ्र जलम पीत्वा, व्याघ्र जल पी करके, पुनः फिर, व्याध व्याध अवदत, व्याध से बोला, शिकारी से बोला, क्या कि व्याघ्र जल पी करके पुनः व्याधम अवदत, पुनः शिकारी से बोला, समय में पिपासा, समय मतलब शांत हो गई है, मैं यानी मेरी, पिपासा यानी प्यास, अब मेरी प्यास शांत हो गई है। सांप्रतम अब, सांप्रतम अब, बुभुक्षितो अस्मि, मैं भूखा हूँ, अब मैं भूखा हूँ, बुभुक्षित यानी भूखा, अस्मि यानी हूँ, मेरी प्यास तो शांत हो गई है बल्कि अब मैं भूखा हूँ। इदानीम अब, अहम तवाम मैं तुझे, खादिष्यामि खाऊंगा, इसलिए अब मैं तुम्हें खाऊंगा। ये बात कौन कहता है? व्याघ्र व्याध को कहता है, शिकारी को कहता है। चंचल उक्तवान, तब चंचल नामक शिकारी ने कहा, अहम मैंने, तत्वत करते तुम्हारे लिए, अहम यानी मैंने, त्वत करते तुम्हारे लिए, धर्मम आचरितवान धर्म का कार्य किया है। कि मैंने तुम्हारे लिए धर्म का कार्य किया है या धर्म जैसा आचरण किया है। तवया मिथ्या भणितम, बल्कि तवया यानी तुमने, मिथ्या यानी झूठ, भणितम यानी कहा, बल्कि तुमने मुझसे झूठ कहा। त्वम माम खादितुम इच्छसि, त्वम यानी तुम, माम मुझे, खादितुम खाना, इच्छसि चाहते हो, तुम तो मुझे खाना चाहते हो, इसलिए तुमने मुझसे झूठ बोल दिया, बल्कि तुम तो मुझे खाना चाहते हो। व्याघ्र अवदत, तब व्याघ्र ने कहा, अरे मूर्ख है, हे मूर्ख, क्षुधार्ताय, क्षुधार्ताय भूख के लिए, किमपि कौन सा, अकार्यम बुरा कार्य, मतलब किमपि यानी कोई भी, क्षुधार्थे मतलब भूख के लिए, किमपि कोई भी, अकार्यम बुरा कार्य, न भवति नहीं होता है। अरे मूर्ख, भूख के लिए कोई भी बुरा कार्य नहीं होता है। सर्व स्वार्थम समेते, सर्व यानी सभी, स्वार्थम यानी स्वार्थ को, समेत यानी साधते हैं, सभी अपना स्वार्थ साधते हैं, सभी अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। चंचल नदी जलम अपृच्छत, तब चंचल नामक शिकारी ने नदी के जल से अपृच्छत यानी पूछा, नदी के जल से पूछा। नदी जलम अवदत, तब नदी के जल ने कहा, तब नदी के जल ने कहा या नदी का जल बोला, एवं एवं भवती, एवं एवं का अर्थ है ऐसा ही, भवती होता है। तब चंचल नामक शिकारी ने नदी के जल से पूछा, तब नदी के जल ने कहा या नदी का जल बोला, एवं एवं भवती ऐसा ही होता है। जना लोग, मई में मुझमें, स्नानम कुर्वन्ति स्नान करते हैं, कि लोग मुझमें स्नान करते हैं। वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति वस्त्र धोते हैं, वस्त्राणि यानी वस्त्र और प्रक्षालयन्ति यानी धोते हैं, वस्त्र धोते हैं। तथा और च च मलमूत्रादिकम मलमूत्र आदि विसर्जसे विसर्जसे विसर्जय निर्वर्तते, मलमूत्र आदि विसर्जय यानी त्याग कर, निर्वर्तते मतलब लौट जाते हैं, मलमूत्र त्याग कर त्याग कर वापस लौट जाते हैं। वस्तुतः इसलिए सर्व सभी जगह स्वार्थम समेते स्वार्थ ही सिद्ध होता है, इसलिए सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध किया जाता है या स्वार्थ ही साधा जाता है। ये बात किसने कही? नदी के जल ने कही कि सभी लोग मुझमें स्नान करते हैं, वस्त्र धोते हैं और मलमूत्र आदि त्याग कर लौट जाते हैं, इसलिए सभी लोग सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध होता है। फिर से देखो आगे, चंचल वृक्षम उपगम्य अपृच्छत, तब चंचल चंचल नामक शिकारी ने वृक्षम पेड़ के उपगम्य पास जाकर के अपृच्छत पूछा। तब चंचल नामक शिकारी ने पेड़ के पास जाकर के पूछा। वृक्ष अवदत, तब पेड़ ने कहा या पेड़ बोला, वृक्ष यानी पेड़, अवदत यानी बोला। मानवा अस्माकम छायाम विरंती, मानवा मनुष्य, अस्माकम हमारी, छायाम छाया में, विरमंती विराम करते हैं, विश्राम करते हैं। तब पेड़ ने कहा या पेड़ बोला कि मनुष्य हमारी छाया में विराम करते हैं, विश्राम करते हैं। अस्माकम फलानी खादंती, और हमारे फल खाते हैं। अस्माकम फलानी खादंती, हमारे फल खाते हैं। पुनः फिर भी कुठारे कुल्हाड़ी से प्रहर प्रहरते प्रहार करके, फिर भी कुल्हाड़ी से प्रहार करके, अस्मभ्यम हमारा, सर्वदा हमेशा, कष्ट ददती कष्ट ही देता है। फिर भी हमें कुल्हाड़ी, फिर भी कुल्हाड़ी से प्रहार करके हमें हमेशा, हमें हमेशा कष्ट ही देता है। कि देखो मनुष्य हमारी छाया में बैठता है, विराम करता है, विश्राम करता है, हमारे फल खाता है, हमारे फल खाते हैं, फिर भी कुल्हाड़ी के प्रहार से हमें हमेशा कष्ट ही देते रहते हैं। यत्र कुत्रापि छेदनम कुर्वन्ति, जहाँ जहाँ, यत्र जहाँ, कुत्रापि कहीं भी, जहाँ कहीं भी, छेदनम कुर्वन्ति पेड़ों को काट देते हैं। छेदनम का अर्थ है काटना और कुर्वन्ति यानी करते हैं, काटने का कार्य करते हैं। इसलिए सर्व स्वार्थम समीते, इसलिए सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध होता है। नदी के जल ने भी यही कहा और व्याघ्र ने भी यही कहा और पेड़ ने भी यही कहा, सर्व स्वार्थम समेते, सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध होता है। समीपे एका लोमशिका, पास में ही एक, समीपे मतलब पास में, एका एक, लोमशिका लोमड़ी, बद्री गुलमानाम, बद्री का अर्थ है बेर और गुलमाना मतलब झुंड, कि झाड़, बद्री का होता है झाड़ी या बेर, झाड़ियों का गुलमाना मतलब समूह है, कि बद्री गुलमानाम झाड़ियों के समूह में या झाड़ियों के गुच्छे में, पृष्ठे नीलिनाम एता, पृष्ठ मतलब छिपकर, नीलिनाम एता वार्ताम शृणोति स्म, छुप करके एता ये सभी वार्ताम वार्ता को श्रोति में सुन रही थी। पास में ही एक लोमड़ी झाड़ियों के गुच्छे में छुप करके या बैठ करके शांति से इस पूरी वार्तालाप को सुन रही थी, इस वार्ता को सुन रही थी।
सा वह सहसा अचानक चंचलम चंचल नामक शिकारी के पास उप, उपसृते पास जाकर के कथयति कहती है। वह अचानक चंचल नामक शिकारी के पास जाकर के कथयति कहती है, का वार्ता, क्या बातचीत हो गई है या क्या बातचीत है, क्या वार्तालाप है, क्या बात है। माम अपि विज्ञापे मुझे भी बताओ। माम यानी मुझे, अपि यानी भी, विज्ञाप यानी बताओ, क्या वार्तालाप है, क्या बात है, मुझे भी बताओ। स अवदत, स अवदत तब उस शिकारी ने कहा, स यानी उसने, अवदत यानी कहा, अह मातृ स्वस्य, अह यानी अरे, मातृ स्वस्य यानी मौसी, अरे मौसी अवसरे तवम समागतवती, अवसर यानी अवसर पर ही, तवम तुम समागतवती आई हो, अरे मौसी आप तो उचित समय पर ही आई हो, सही मौके पर या सही समय पर आई हो। मया अस्य, मया अस्य व्याघ्र से प्राणा रक्षिता, मैं यानी मेरी, अस्य व्याघ्र से इस व्याघ्र से, प्राणा रक्षिता प्राणों की रक्षा करो, मेरी इस व्याघ्र से प्राणों की रक्षा करो, मतलब इस व्याघ्र से मेरे प्राणों की रक्षा करो। परम नहीं नहीं इसका अर्थ ऐसे नहीं होगा कि अरे मौसी अवसरे तम समागतवती, अरे मौसी आप उचित समय पर आई हो या सही समय पर तुम आई हो। मया यानी मैंने, मया यानी मैंने या मेरे द्वारा, अस्य व्याघ्र से इस व्याघ्र की प्राणारक्षिता प्राणों की रक्षा की गई है, कि मेरे द्वारा इस व्याघ्र के प्राणों की रक्षा की गई है या मैंने इस व्याघ्र के प्राणों की रक्षा की है। परम परंतु ऐसे मामेव खादितुम इच्छति, परंतु ऐसे यह मामेव मुझे ही खादितुम खाना इच्छति चाहता है, परंतु यह मुझे ही खाना चाहता है। मैंने इसके प्राणों की रक्षा की है परंतु यह तो मुझे ही खाना चाहता है। तदनंतरम इसके बाद में स लोमशिकाय निखिलाम कथाम नवेद्यते, तदनंतरम इसके बाद स उसने लोमशिकाय लोमड़ी को निखिलाम संपूर्ण कथा नवेद्यते कथा को बताता है। इसके बाद वह लोमड़ी को संपूर्ण कथा बताता है या लोमड़ी लोमड़ी को उसने संपूर्ण कथा बताई। लोमशिका चंचल अकथयत, लोमड़ी ने चंचल नामक लोमड़ी ने चंचल नामक शिकारी को कहा, बाडम ठीक है, बाडम यानी ठीक है, तवाम जालम प्रसार्य तुम जाल को फैलाओ, तुम जाल को फैलाओ।
लोमशिका चंचलम अकथयत, तब लोमड़ी ने चंचल को कहा। चंचल कौन था? शिकारी का नाम था, व्याध का नाम था। बाढ़म ठीक है, त्वम जालम प्रसार्य, तुम जाल को फैलाओ। पुनः फिर सा व्याघ्रम सैनी वह, वह कौन? लोमड़ी। व्याघ्रम अवदत, व्याघ्र से बोली। फिर वह व्याघ्र से बोली, केन प्रकारेण त्वम एतस्मिन् जाले बद्ध, केन प्रकारेण किस प्रकार से, केन प्रकारेण किस प्रकार से, त्वम तुम, एतस्मिन् जाले इस जाल में बध है बंध गए थे। कि फिर वह उस व्याघ्र को बोलती है, व्याघ्र से बोलती है कि तुम किस प्रकार से इस जाल में बंध गए थे, इस जाल में फंस गए थे। इति इस प्रकार अहम प्रत्यम प्रत्यक्षम द्रष्टुम इच्छामि, ऐसा कार्य मैं प्रत्यक्ष देखना चाहती हूँ। मतलब लोमड़ी कहती है कि आप इस जाल में किस प्रकार फंसे, ये पूरा ये पूरा दृश्य मैं प्रत्यक्ष रूप से देखना चाहती हूँ। व्याघ्र तद वृत्तांत प्रदर्शितुम तस्मिन् जाले प्रविष्ट। व्याघ्र उस वृत्तांत को, व्याघ्र मतलब से वो सिंह, वो बाघ या व्याघ्र, तद वृत्तांत उस समाचार को या उस वृत्तांत को प्रदर्शितुम दिखाने के लिए, कि मतलब किस प्रकार फंसा था तो वापस एक बार फंस करके उसमें दिखाने के लिए, प्रदर्शित प्रदर्शितुम दिखाने के लिए तस्मिन जाले प्रविष्ट है उस जाल में प्रवेश करता है। मतलब व्याघ्र उस वृत्तांत को फिर से प्रदर्शित करने के लिए उस जाल में प्रवेश किया। लोमशिका पुनः अकथयत, तब लोमड़ी ने फिर से कहा, संप्रति अब पुनः पुनः बार बार कूर्दनम कृत्वा दृश्य कूद करके दिखाओ। फिर लोमड़ी ने कहा कि अब बार बार कूद करके हमें दिखाओ। स तथैव समाचरत, स यानी उसने, तथैव वैसा ही समाचरत आचरण किया, फिर उसने वैसा ही आचरण किया। अनारतम लगातार, अनारतम करता है लगातार, कुर्दनेन कूदने से, लगातार कूदने से, सह वह व्याघ्र श्रांतम अभवत दुखी हो गया या थक गया। लगातार कूदने से वह व्याघ्र दुखी हो गया या थक गया। जाले बध स व्याघ्र क्लांतम सन निसहायो भूत्वा तत्र अपतत। जाले बधे जाल में फंसा हुआ या जाल में बंधा हुआ, स वह व्याघ्र क्लांतम दुखी होकर या थककर, सन निसहायो निसहाय होकर के, भूतवा होकर के, तत्र वहीं पर अपतत गिर गया। कि जाल में फंसा हुआ वह व्याघ्र दुखी होकर के या परेशान होकर के, थक करके, थक कर निसहाय होकर के वहीं पर गिर गया। प्राण भिक्षायम च अयाचते, और प्राणों की भिक्षा मांगने लगा। प्राण भिक्षाएँ मतलब प्राणों की भिक्षा, च और अयाचते मांगने लगा। लोमशिका व्याघ्रम अवदत, तब लोमड़ी ने व्याघ्र को कहा, तब लोमड़ी ने व्याघ्र को कहा, सत्यम सत्य ही तवया भणितम, तुमने कहा है, तुमने सत्य ही कहा है कि सर्व स्वार्थम समिहिते, कि सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध जा, सिद्ध किया जाता है या सभी जगह स्वार्थ ही साधा जाता है। तुमने सत्य ही कहा है कि सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध होता है। तो इस प्रकार कांटे को कांटे से निकाला जाता है। ये कहानी का शीर्षक है। फिर से मैं बता रहा हूँ एक बार इसका कि कस आसीत कश्चित चंचले नाम व्याध है, कि कोई कोई चंचल नामक एक शिकारी था। पक्षी मृगादीनाम ग्रहण से स्वकीया जीविका निर्वाहति इसमें। पक्षी पक्षी मृग आदि पकड़ करके वह अपनी जीविका यापन करता था। एकदा स वने जालम विस्तरीय गृहम आगतवान, एक बार वह जंगल में जाल फैला करके अपने घर आ गया। अन्यस्मिन् दिवसे प्रातःकाले यदा चंचलम वनम गतवान, दूसरे दिन प्रातःकाल के समय जब चंचल नामक शिकारी वन में गया, तदा स दृष्टवान, तब उसने देखा, यत की तेन विस्तारिते जाले दुर्भाग्यात एक व्याघ्र बध आसीत, कि उसके द्वारा फैलाए गए जाल में दुर्भाग्य से एक व्याघ्र फंसा हुआ था। सो अचिंत्यत, उसने सोचा, व्याघ्र माम खादिष्यति, व्याघ्र मुझे खाएगा, अतः वह पलायनम करणीयम, इसलिए हमें मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए। बल्कि व्याघ्र निवेदित भो मानव, बल्कि व्याघ्र व्याघ्र ने निवेदन किया कि हे मनुष्य, कल्याण भवतु ते, तुम्हारा कल्याण होगा। यदि त्वम माम, यदि त्वम माम मोचिष्यसि, यदि तुम मुझे छुड़ाओगे, तर्हि तो अहम त्वाम न हनिष्यामि, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। तदा स व्याघ्र व्याध व्याघ्रम जालात बहि निरसार्यत, तब उस शिकारी ने व्याघ्र को जाल से बाहर निकाल दिया। व्याघ्र क्लांत आसीत, व्याघ्र दुखी हो गया था या परेशान था या थक चुका था। सो अवदत, इसलिए बोला, भो मानव, हे मनुष्य, पिपासु अहम, मैं प्यासा हूँ, नद्या जलम आनियम मम पिपासुम मम पिपासा समय, नदी का जल ला करके मेरी प्यास को शांत करो। व्याघ्र जलम पीत्वा, व्याघ्र जल पी करके पुनः व्याधम अवदत, पुनः शिकारी से कहा, समय में पिपासा, मेरी प्यास शांत हो गई है, सांप्रत अब बुभुक्षितो अस्मि, मैं भूखा हूँ, इदानीम अहम तवाम खादिष्यामि, इसलिए अब मैं तुम्हें खाऊँगा। चंचल उक्तवान, तब चंचल नामक शिकारी ने कहा, अहम तवत कृते धर्मम आचरितवान, कि मैंने तुम्हारे लिए धर्म का आचरण किया है, धर्म का कार्य किया है। तवया मिथ्या बणितम, तुमने झूठ कहा है। त्वम माम खादितुम इच्छसि, तुम तो मुझे खाना चाहते हो। व्याघ्र अवदत, तब व्याघ्र ने कहा, अरे मूर्ख, हे मूर्ख, क्षुधार्ताये क्षुधार्ताये किमपि अकार्यम न भवति, कि भूख के लिए कोई भी बुरा कार्य नहीं होता है। सर्व स्वार्थम समेते, सभी स्वार्थ को सिद्ध करते हैं या सभी अपना स्वार्थ साधते हैं। चंचल नदी जलम अप्रच्छत, तब चंचल नामक शिकारी ने नदी के जल से पूछा। नदी जलम अवदत, नदी का जल बोला, एवं एवं भवति, ऐसा ही होता है। जना मयि स्नानं कुर्वन्ति, लोग मुझमें स्नान करते हैं। वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति, कपड़े धोते हैं। मलमूत्रादिकम विसर्जय निवृत्ते, और मलमूत्र आदि त्याग कर लौट जाते हैं। वस्तुतः सर्व स्वार्थम समेते, इसलिए सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध होता है। चंचल वृक्ष उपगम्य अपृच्छत, चंचल नामक शिकारी ने वृक्ष के पास जाकर के पूछा। वृक्ष अवदत, तब पेड़ ने, पेड़ ने कहा, मानवा अस्माकम छायाम विरमंती, मनुष्य हमारी छाया में विराम करते हैं, विश्राम करते हैं। अस्माकम फलानि खादंती, हमारे फलों को खाते हैं। पुनः फिर भी कुठारे कुल्हाड़ी से प्रहरते प्रहार करके अस्मभ्यम सर्वदा कष्टम दत्ती, हमें हमेशा कष्ट ही देता है। यत्र कुत्रापि छेदनम कुर्वन्ति, और जहाँ कहीं भी पेड़ों को काटते रहते हैं, इसलिए सर्व स्वार्थम समेते, सभी जगह स्वार्थ ही सिद्ध होता है। समीपे एका लोमशिका बदरी गुल्मानाम पृष्ठे नीलनाम एता वार्ताम शृणोति स्म। पास में एक लोमड़ी झाड़ियों के गुच्छे में छुप करके संपूर्ण वार्तालाप को सुन रही थी। सा सहसा वह अचानक चंचलम उपसृत्य कथयति, चंचल नामक शिकारी के पास आकर के कहती है, का वार्ता, क्या बात है, माम अपि विज्ञापे, मुझे भी बताओ। स अवदत, तब उस शिकारी ने कहा, अह मातृस्वस, अरे मौसी, अवसरे त्वम समागतवती, आप उचित समय पर आई हो। मया अस, अस्य व्याघ्र से प्राणा रक्षिता, मैंने इस व्याघ्र के प्राणों की रक्षा की। परम ऐसे मामेव खादितुम इच्छति, परंतु यह मुझे ही खाना चाहता है। तदनंतरम इसके बाद स लोमशिकाय निखिलाम कथाम निवेदयति, उसके बाद उसने लोमड़ी को संपूर्ण कथा सुना दी।
लोमशिका चंचलम अकथयत, लोमड़ी ने चंचल को कहा, बाडम ठीक है। त्वम जालम प्रसार्य, तुम जाल को फैलाओ। पुनः फिर सा व्याघ्रम अवदत, वह व्याघ्र से कहती है, केन प्रकारेण त्वम अस्मिन जाले बध है कि किस प्रकार से, केन प्रकारेण किस प्रकार से त्वम एकस्मिन जाले बध है तुम इस जाल में फंस गए। इति अहम प्रत्यक्षम द्रष्टुम इच्छामि, ये सब कुछ मैं प्रत्यक्ष रूप से देखना चाहती हूँ। व्याघ्र तद, तब व्याघ्र वृत्तांत प्रदर्शुम तस्मिन जाले प्रविष्ट, व्याघ्र तब उस वृत्तांत को प्रदर्शित करने के लिए उस जाल में प्रवेश करता है या प्रवेश किया। लोमशिका पुनः अकथयत, तब लोमड़ी ने फिर से कहा, संप्रति अब पुनः पुनः कूर्दनम कृत्वा दर्शे, बार बार हमें कूद कर दिखाओ। स तथैव समाचरित, उसने वैसा ही किया। अनारतम कूर्दनेन से, लगातार कूदने से वह श्रांतम अभवत, थक गया या दुखी हो गया। जाले बधे स व्याघ्र क्लांतम स्नय निसहायो भूत्वा तत्र अपतत, और जाल में बंधा हुआ वह व्याघ्र थक करके और निसहाय होकर के वहीं गिर जाता है। और प्राणम भिक्षामिव च अयाचत, और प्राणों की भिक्षा मांगता है। लोमशिका व्याघ्रम अवदत, तब लोमड़ी ने व्याघ्र से कहा, सत्यम त्वया भणितम, तुमने सत्य ही कहा था कि सर्व स्वार्थम समेते, कि सभी जगह अपना स्वार्थ सिद्ध किया जाता है। इस प्रकार हम भी यहाँ स्वार्थ ही सिद्ध करेंगे, आपकी प्राणों की रक्षा नहीं करेंगे। इस प्रकार ये पाठ है, ये कथा है, कहानी है, पंचतंत्र से ली गई है कि कंटकेनैव कंटकम, कांटे को कांटे से निकाला जा सकता है। ये अपना पाठ पूर्ण हो चुका है।